बहादुरशाह जफर मागे पर स्नैचिंग का मामला अब तक नहीं सुलझा। आईपी एस्टेट सोमवार को बहादूर शाह जफर मार्गे इलाके में अनिकेत चौधरी नाम के शख्स से हुई स्नैचिंग केस में पुलिस तीन दिन बीत जाने के बाद भी सुराग नहीं लगा सकी है। पुलिस के ढीले ढाले सिक्योरिटी सिस्टम से स्नैचर्स अक्सर फायदा उठाते रहे हैं। एनबीटी की पड़ताल में मालूम चला कि 2 अगस्त को हुई लेडी के साथ लूट की वारदात भी अभी तक नहीं सुलझ पाई। एनबीटी ने उस विक्टिम से संपर्क किया और उनके केस की मौजूदा स्थिति के बारे पूछा। उन्होंने पुलिस के रवैये पर निराशा जताते हुए कहा कि पुलिस तो एफआईआर ही करने को तैयार नहीं थी। पहले तो यह बोल दिया कि गया हुआ सामान मिलना तो है नहीं। महिला ने कहा कि फिर भी हम एफआईआर के लिए अड़े रहे। बड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने एफआईआर दर्ज की, लेकिन उसके बाद आज तक उन्हें पुलिस की तरफ से कोई रिस्पांस नहीं मिला। महिला ने बताया कि यह घटना उस समय हुई जब शाहदरा तीन टीमें तफ्तीश में लगाई गई। पुलिस अनिकेत चौधरी से हुई लूट के मामले में एनबीटी की सुरक्षा पड़ताल प्रकाशित होते ही पुलिस अफसरों ने केस का संज्ञान लिया। बुधवार को इलाके में पुलिसकर्मी पेट्रोलिंग करते हुए दिखाई दिए। इस मामले में पुलिस अफसर ने भरोसा दिया कि आरोपियों को पकड़ने के लिए पुलिस हर मुमकिन कोशिश कर रही है। केस की तफ्तीश के लिए तीन टीमें लगाई गई हैं। बुधवार को भी पुलिस ने जगह जगह लगे सीसीटीवी कैमरों की रिकॉर्डिंग को चेक किया है। फॉरेन पोस्ट ऑफिस के पास हुई थी लूट के मानसरोवर पार्क में परिवार के साथ रहने वाली महिला ऑटो से सफदरजंग हॉस्पिटल जा रही थी। उनके हाथ में बैग था। जब ऑय आईपी एस्टेट इलाके में बहादुरशाह जफर मार्ग पहुंची, स्टेडियम के करीब बाइक सवार दो युवक पीछे से आए और चलते ऑटो से महिला के हाथ से झटका मारकर बैग लूटकर फरार हो गए। महिला के उस बैग में पंद्रह हजार cash, mangalsutra, ATM card, CGHS card, office के डॉक्यूमेंट थे। आज तक पुलिस सीसीटीवी कैमरों और अन्य संसाधनों से आरोपियों का सुराग नहीं लगा पाई, जबकि उन्हीं कैमरों से ट्रैफिक पुलिस रूल्स तोड़ने पर चालान भेज देती है।